हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज जिस न्यूज़ पे हम चर्चा करने वाले हैं वो है इंडिया और चाइना का व्यापार। जी हाँ, India's trade with China, Bharat का चाइना के साथ जो व्यापार है crosses 125 billion US dollar. देखिए, यानी भारत और चाइना सीमा पर कितना ही तनाव हो, कितना ही हम चाइनीज़ बैन की बात करें, बट हमारा जो व्यापार है 2021 में वो 125 बिलियन यूएस डॉलर हो गया है। और जो imports है नियर, आप देख सकते हैं जो हमारे यानी चाइना के तरफ से हमारे पास जो माल आ रहा है वो लगभग 100 बिलियन डॉलर का आ रहा है इस 125 में। तो आप समझ सकते हैं कि हम कहाँ इस पूरे के पूरे जो कंपैरिजन है, इस पूरे पूरे जो फाइट है उसमें कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। ताकि हमने काफ़ी कोशिश की है make in india के तहत, मेड इन इंडिया के तहत, और कह सकते हैं कि बैन चाइनीज़ प्रोडक्ट। तो इस वीडियो में हम उन सब पहलुओं पर भी चर्चा करेंगे और देखेंगे कि ये व्यापार जो है किस टाइप से यहाँ पहुँचा है और जो हमारा tradedeficit है, जो वित्तीय घाटा है या व्यापार घाटा जो भी आप बोले इसको, वो कितना है और इससे क्या संबंध निकलता है। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, due to the lengthy standoff between forces in eastern Ladakh 2020-21 was a year in which India-China relations reached a new low. यानी अगर हम कह सकते हैं कि आपस में रिश्तों की बात करें तो देखिए eastern Ladakh में हमारे जो स्टैंड ऑफ्स है वो काफ़ी दिन से चला आ रहा है और कहीं भी हम एक कह सकते हैं कि स्टेबल कंडीशन में बॉर्डर की तरफ से नहीं है। और इससे क्या है, हमारे जो बीच जो आपस में रिलेशंस हैं देशों के बीच में, वो भी एक कह सकते हैं कि बिल्कुल नीचाई के लेवल पे है, बिल्कुल लो लेवल पे चले जा रहे हैं। Regardless of the disputes and military stand off. देखिए इन सब के बावजूद bilateral trade between India and China reached at a new high. Bharat और चाइना के बीच जो द्विपक्षीय व्यापार है, bilateral trade है, वो अपनी ऊंचाइयों पर है। यानी हमारे रिश्ते क्या हैं आपस में बहुत ख़राब हैं, बाहर काफ़ी नेगेटिव कह सकते हैं कि सेंटिमेंट्स हैं और बहुत लो लेवल पर आ चुके हैं। लेकिन अगर व्यापार की बात करें, आप देख सकते हैं कि जो बोलते हैं कि तृतीय विश्व युद्ध जो है, थर्ड वर्ल्ड वार है, क्यों नहीं होगा? देखिए रीज़न है, थर्ड वर्ल्ड वार जो होगा वो अब ट्रेड के हिसाब से होगा, व्यापार के हिसाब से होगा। ये चीज़ें आप लोगों को समझनी चाहिए। तो देखिए bilateral trade जो है, यानी बॉर्डर पे इतनी ज़्यादा समस्याएं हमारे बीच में हैं, फिर भी हमारा व्यापार जो है आपस में काफ़ी ज़्यादा कंडीशन बढ़ रहा है।
अब हम बात करते हैं जो डाटा है उस डाटा के हिसाब से। India's trade with China in 2021, 2021 में जो चाइना के साथ ट्रेड है देखिए कितना है, क्रॉस्ड 125 बिलियन, यानी 125 बिलियन यूएस डॉलर हो चुका है, क्रॉस कर चुका है। देखिए उसमें with imports from China nearing a 100 billion, यानी इस 125 में आप देखें कि अप्रोक्स लगा के चल रहा हूं मैं यहाँ पे कि 100 जो है वो चाइना की तरफ से है, हमारा केवल 25, यानी उसके हम वन बाई फोर्थ ही अभी तक अपने यहाँ से उसको कह सकते हैं एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। Underlining continued demand for a range of Chinese goods particularly machinery. देखिए मशीनरीज के बारे में अगर मैं बात करूं, वहाँ की एलईडी, वहाँ के जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनकी जो है भारत में काफ़ी डिमांड है। यही रीज़न है कि जो उनका, उनकी तरफ से जो हमारे यहाँ पर इंपोर्ट हो रहा है आइटम वो बहुत ज़्यादा है। हमने काफ़ी कोशिश की बैन चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को, make in india को बढ़ावा दो, लेकिन कह सकते हैं आप यहाँ पर कि कहीं ना कहीं हमारा जो make in india प्रोग्राम है वो यहाँ पर फेल होता दिख रहा है, या मैं कहूँ जो भी हमारा कह सकते हैं कि चाइनीज़ बैन या बाइकआउट चाइनीज़ या प्लान था वो यहाँ पर फेल होता दिख रहा है। In the past 12 months, data from China's General Administration of Customs released on January 14. The value of goods imported by India from China, देखिए imported by India from China, China से जो भारत में आई है, bilateral trade की बात करें अगर देखेंगे exceeded the total bilateral trade in 2019, यानी देखिए 2020 जो था आप, क्योंकि ये सब डाटा जो है अगर हम कंपेयर करें 2019 से तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि 2020 क्या है पेंडेमिक की वजह से एक काफ़ी डिफरेंस यहाँ पर देखा गया था। बट अभी हम जो बात कर रहे हैं trade fell from 92 billion, 92 billion से 2019 में जो था 2020 में 87 बिलियन यहाँ पर हुआ था। यानी वहाँ पर हमने देखा था कि चाइनीज़ का जो आइटम था वहाँ पे काफ़ी गिरावट देखी गई थी और वो गिरावट आपको इस आंकड़े में भी नज़र आएगी। लगभग 5.2 बिलियन का यहाँ पर 2019 से बीच में एक गिरावट देखी गई थी। Trade has boomed in 2021 thanks to a recovery in demand as well as rising imports of new categories of goods such as medical supplies. देखिए जब उसके बाद में, अ, पेंडेमिक के बाद में 2021 जो ओपन हुआ उसके बाद में लोगों ने काफ़ी राहत की सांस ली और जो मेडिकल सप्लाईज थी उनका पूरे विश्व में काफ़ी आदान प्रदान हुआ, तो उसका भी काफ़ी बड़ा योगदान है इस बूम में। Bilateral trade reached 125.6 billion in 2021 with India's imports from China accounting for 97.5 billion, जिसको मैं 100 बिलियन अभी तक बोलता आ रहा था अप्रोक्स। तो देखिए वो 97.5 बिलियन अमेरिका की तरफ से, ओ सॉरी चाइना की तरफ से, और जो हमारी तरफ से है वो केवल 28.1 बिलियन है। तो देखिए कहाँ 97 चाइना का और कहाँ हमारा 21, यानी हम उनसे 1/4 के पे कैरी कर रहे हैं। Imports were up by 30% from 2019, while India's export to China amounted rupees डॉलर में अगर मैं बात करूं टोटल अमाउंट की 28.1 billion were up as much as 56% from 2 years ago. 2019 से अगर मैं बात करूं तो ये डाटा जो है 56% यहाँ पर ग्रो देखा जा सकता है, यानी हमने भी काफ़ी अपना जो है रेट है वो बढ़ाया है। बट जो अगर हम tradedeficit की बात करें, देखिए tradedeficit क्या है, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, अगर इन दोनों को हम माइनस करते हैं एक तरह से तो देखेंगे जो भी डाटा निकल के आया, अगर माइनस निकल के आ रहा है यानी एक्सपोर्ट क्या है, हम अगर अपने यहाँ से बात करें तो हमारे यहाँ से जो चाइना में जा रहा है, इंपोर्ट जो चाइना से हमारे यहाँ पे आ रहा है, तो हमें पता है कि इंपोर्ट हमारा ज़्यादा है, तो इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट जब हम ये करेंगे तो जो वैल्यू निकल के आएगी वो हमारा नुकसान होगा, घाटा होगा, क्योंकि चाइना इतना एक्स्ट्रा सामान भेज रहा है तो उसको एक्स्ट्रा पैसा रिवेन्यू प्राप्त हो रहा है, हमें उतना रिवेन्यू कम हो रहा है, इसको बोलेंगे हम tradedeficit. तो the trade deficit between two countries remained much in favour of China at 69 billion US dollar. तो देखिए चाइना को जो है इससे फ़ायदा हो रहा है 69 बिलियन यूएस डॉलर का, जो 2019 के कंपेयर में देखें तो 22% का यहाँ पर उनको इजाफा या इम्प्रूवमेंट देखने को मिला, यानी चाइना जो है 22% ज़्यादा रिवेन्यू 2019 के कंपेयर में भी ले रहा है। यही वजह है कि जो मैं बोल रहा हूँ आपको कि जो हमने काफ़ी कोशिश की कि boycott Chinese product, boycott China, boycott China, ban Chinese products, but इसका कुछ ज़मीनी तौर पर यहाँ पर कुछ कह सकते हैं रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है। While a breakup of imports and exports was not immediately available, अगर एग्जैक्ट डाटा की मैं imports एंड एक्सपोर्ट्स की बात करूं तो इमीडिएटली अवेलेबल नहीं है। India's biggest export to China in recent years were, India's biggest exports यानी जो हमने एक्सपोर्ट किया है iron ore, cotton and other raw material based commodities which have seen a recovery in demand in China last year, while India has imported large quantity of electrical. देखिए चाइना का जब भी बात होती है तो इनके मशीनरीज में स्पेशली इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल जो मशीनरीज हैं वो सबसे ऊपर टॉप में रहती हैं। Active pharmaceutical ingredients, auto components, आप देखेंगे ही, oxygen concentrators to PPE kits, ये जो आपने काफ़ी सुना होगा पर्सनल प्रोटेक्टिंग जो इक्विपमेंट्स होते हैं उनके बारे में 2019 और 20 में काफ़ी चर्चा में था। PPE kit and oxygen concentrators 2000 जो जब डेल्टा वेरिएंट आया था तो काफ़ी बोला ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की कमी है, ऑक्सीजन की कमी है, तो ये सब चीज़ें हमने क्या है बहुत हाई लेवल पे क्या है डिमांड की थी। The 43% year on year growth in bilateral trade with India was among the highest among China's major trading partners. तो देखिए इंडिया का जो चाइना के प्रति अगर मैं बात करूं टोटल जो रिवेन्यू के या ट्रेड की बात करें तो हम क्या है फिफ्टींथ लार्जेस्ट पार्टनर है, रहे हैं 2021 में, यानी 15वें नंबर पर हम आते हैं।
अगर टॉप वन की बात करूं तो देखिए आसियान कंट्रीज़ जिसमें 28% का उछाल देखा गया और आठ सौ अठहत्तर, एट सेवेंटी एट बिलियन यहाँ पर जो अमाउंट है उसकी बात कर रहा हूँ। यूरोपीय यूनियन 828, और अगर कंट्री में देखें तो यूरोप जो आप यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है उसका 755.6 बिलियन यूएस डॉलर का यहाँ पर ट्रेडिंग पार्टनर्स है चाइना और यूएसए। हम जो है इसमें 15 नंबर पर आते हैं विद 125.6 बिलियंस। तो देखिए GAC spokesperson Li Qian said China's medical export had more than doubled in 2021। China के जो भी मेडिकल एक्सपोर्ट्स हैं वो 2021 में डबल हुए हैं, while laptops and home appliances were up 13% and growing global demand. देखिए जो लैपटॉप्स या होम अप्लायंसेस हैं उनमें 13% का उछाल देखा गया है। Despite China's robust trading performance and the recovery in 2021 with imports and exports up 30%, officials warned of the threat of disruptions to global supply chains as the world continues to deal with the impact of the more transmissible Omicron variant in the new year. तो देखिए ये एक जस्ट क्वेश्चनरी आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि भाई 30% उछाल है तो कहीं ऐसा कोई दिक्कत ना आ जाए वो ओमिक्रॉन के चलते, क्योंकि वापस अगर कुछ दिक्कत आती है तो पूरे विश्व को इससे जूझना पड़ेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो हम पॉइंट लेके चले थे कि हमारे बीच में हमेशा से क्या है, हम जब भी भारत और चाइना की बात होती है तो देखिए कितनी भी कोशिश कर लें हम, कितने भी हम लोगों ने कोशिश की बैन करने की या बाइकाट करने की, हम एक दूसरे को बाइकआउट नहीं कर पाते हैं। और स्पेशली हम चाइनीज़ के प्रोडक्ट को कहीं भी make in india कितना भी कर लीजिए, लेकिन जो एक फ्लो स्टार्टिंग में रहता है, अब make in india का इतना तकड़ा यहाँ पर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ उसमें बहुत ढिलाई देखी जा रही है और जो बैन चाइना है वो भी ज़्यादा दिन नहीं चल पाया। तो ये थी वीडियो, आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।